Hello students, next question आ चुका है एक्सरसाइज 4.5 के लिए। देखो क्या कह रहा है यहाँ पे, क्वेश्चन है आपके सामने दिस वन। तो सबसे पहले इसको मैट्रिक्स के फॉर्म में जमाएंगे, फोर माइनस थ्री हो जाएगा ये, और ये थ्री माइनस फाइव हो जाएगा। एक्स के लिए वैल्यू होंगी एक्स एंड वाई, और बी के लिए वैल्यू होंगी थ्री और सेवन। सबसे पहले ए का डिटर्मिनेंट निकालेंगे हम, फाइव फोर ज़ा माइनस ट्वेंटी माइनस थ्री थ्री ज़ा माइनस नाइन, तो ये प्लस नाइन हो गया, हाँ सर हो गया। सॉल्यूशन करने पे कितना निकलेगा सर, ये माइनस का निकल जाएगा आपके पास eleven. This is not equals to zero, not equals to zero, इसका मतलब ए इज नॉन सिंगुलर। अगर ए नॉन सिंगुलर है तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे देयरफॉर ए इनवर्स, एक मिनट यार ये हिल रहा है, हाँ ए इनवर्स इज एग्जिस्ट। अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। इसके लिए मुझे एडजॉइंट ऑफ ए की जरूरत पड़ेगी, जो होता है इनका इंटरचेंज माइनस फाइव और ये प्लस फोर है यार ये, और इनके साइन चेंज, तो ये माइनस थ्री और ये प्लस थ्री। अब ए इनवर्स लगा दो आप, वन अपॉन ए का डिटर्मिनेंट होता है और एडजॉइंट ऑफ ए होता है। सर इसका वैल्यू तो माइनस वन बाई इलेवन हो गया और इसका value minus five minus three three और फोर हो गया। मुझे एक्स निकालना है, एक्स कैसे निकालते हैं सर, ए इनवर्स बी करते हैं। तो ए इनवर्स की value sir minus one by eleven minus five minus three three four, B की वैल्यू थ्री सेवन। तो आप माइनस वन बाई इलेवन को बाहर छोड़ो, केवल पहले इनको सॉल्व करो। फाइव थ्री ज़ा माइनस फिफ्टीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री ज़ा माइनस नाइन, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। इसको सॉल्व करो, फिफ्टीन में से जाएगा कितना बच जाएगा, फाइव सिक्स बच जाएगा पॉजिटिव का, नाइन इसमें से लेस करोगे कितना बच जाएगा, नाइनटीन बच जाएगा, एट लेस होके वन और बच के नाइनटीन। अब क्या करें भाई, अब आप इसको ऐसे लिख दो, माइनस का सिक्स बाई इलेवन और नाइनटीन बाई इलेवन माइनस का, ठीक है। अगर यही वैल्यू x की है और आपको पता है x की वैल्यू यही जो है एक्स वाई होती है, minus six by eleven minus nineteen by eleven, तो आपके पास x का वैल्यू आ गया माइनस सिक्स बाई इलेवन और y का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई इलेवन। अब मुझे बताओ यहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है। बहुत आसान है क्वेश्चन, बहुत आसान है, केवल लेंथी वाला पार्ट किसमें है, थ्री इंटू थ्री के मैट्रिक्स में, बाकी टू इंटू मैट्रिक्स वाली तो बहुत ज़्यादा ही ईजी है, ठीक है। मुश्किल से एक या दो मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाएगा आपका सॉल्यूशन। बस आपको प्रैक्टिस बनाए रखना है ज़्यादा से ज़्यादा, मोर एंड मोर क्वेश्चंस करोगे, प्रैक्टिस करोगे, रिफ्रेशर बुक्स करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे आपको अलग अलग टाइप के, तो उनसे आपका क्या है, मतलब माइंड जो है स्थिर हो जाएगा कि यार इस टाइप के क्वेश्चन इस टाइप से होते हैं, तो आपके दिमाग में बातें सेट हो जाएंगी ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन करने पर। क्लियर है यहाँ तक? ओके।